प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। आपको पता होना चाहिए कि आज जो है हम क्लास टेंथ गणित का जो आपका चैप्टर है त्रिकोणमिति, त्रिकोणमिति चैप्टर से रिलेटेड सभी के सभी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कशन आज के क्लास में हम करने वाले हैं। अगर आप आज के क्लास को शुरू से अंत तक देखते हैं तो त्रिकोणमिति जो आपका चैप्टर है, इस चैप्टर से रिलेटेड सभी Objective Question आप आराम से सीख पाएंगे और आप अपने एग्जाम में इस चैप्टर से रिलेटेड सभी क्वेश्चन बहुत ही जल्द और बहुत ही आसान तरीका से बना पाएंगे, क्योंकि सभी टाइप के क्वेश्चन का डिस्कशन जो है आज के क्लास में हम करने वाले हैं। तो ध्यान से सीखने समझने की कोशिश कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और सीखने समझने की कोशिश करते हैं। और जितने प्यारे बच्चे अगर अभी तक LGR Study app डाउनलोड नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि इस ऐप में आपको मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए सभी विषय का VVI Objective Question का PDF, VVI subjective question का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test बिल्कुल फ्री में आपको इस ऐप में मिल जाएगा। तो आप लोग यह ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। इस ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप लोग प्ले स्टोर से भी यह ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। हम बढ़ते हैं आगे और फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके सामने है एंड Objective टाइप क्वेश्चन है, एनसीईआरटी से रिलेटेड है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो चलिए शुरू करते हैं और आप लोग इसका आंसर करने की कोशिश करेंगे। मैंने यह क्वेश्चन आपको कई बार बताया भी है। अगर देखा जाए, पूछा जा रहा है कि नौ सेक स्क्वायर ए माइनस नौ टेन स्क्वायर ए बराबर हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों जगह पर नौ है, तो अगर आप नौ कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, सेक स्क्वायर ए और माइनस टेन स्क्वायर ए बचेगा। ठीक है, फिर आप क्या कह सकते हैं, नौ जो है वो है, फिर गुना और sec square A minus tan square A का वैल्यू होता है वन, तो नौ गुने वन कितना होगा, यहाँ पर आपका नौ फाइनल आंसर होगा, जो कि आपके ऑप्शन बी नंबर में क्या है दिया गया है। ऑप्शन हल्का मैनेज कीजिएगा। ऑप्शन मैनेज करने का मतलब ये है कि ए बी सी नौ लिख करके एक दो तीन चार लिखा हुआ है, तो उससे तो ज़्यादा कोई मतलब है नहीं। हम बढ़ते हैं आगे और आपके अगले महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखेंगे जो कि आपके सामने आ चुका है। दो नंबर प्रश्न क्या पूछ रहा है, कॉट स्क्वायर थीटा निम्नलिखित में किसके बराबर है। तो ये तो डायरेक्ट फार्मूला है, आपने इस फार्मूला के बारे में पढ़ाई भी किया होगा। तो कॉट स्क्वायर थीटा होता है cosec square theta minus one, cosec square theta minus one, तो यहाँ पर आपका दो आंसर बिल्कुल जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने आ चुका है तीन नंबर प्रश्न, पूछा जा रहा है कि कॉसेक स्क्वायर थीटा निम्नलिखित में किसके बराबर है। तो देखिएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा का वैल्यू क्या होगा, आपको दिया गया cosec square theta C O S E C cosec square थीटा, इसका मान बताने के लिए बोला जा रहा है। प्यारे बच्चों आप बताइए कि कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर वन बट्टा साइन स्क्वायर थीटा होगा कि नहीं? बोलेंगे यस सर, वन बट्टा साइन स्क्वायर थीटा होगा। आपने डायरेक्ट पढ़ाई भी किया है कि कॉसेक थीटा बराबर वन बट्टा साइन थीटा, इसीलिए कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर वन बट्टा साइन स्क्वायर थीटा होगा। अब देखिएगा ऊपर हम क्या करने वाले हैं। हम इस वन के बदले, इस ये जो आपको ऊपर में वन दिख रहा है, इस वन के बदले हम लिखेंगे साइन स्क्वायर थीटा और plus cos square theta. Sine square theta और प्लस क्या लिखेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा। बोलेंगे कैसे सर? तो आपने पढ़ाई किया है sine square theta plus cos square theta बराबर वन, तो इसीलिए हम वन की जगह पर ये लिख सकते हैं। एंड नीचे में जो साइन स्क्वायर थीटा दिख रहा है, साइन स्क्वायर थीटा बराबर सूत्र होता है one minus cos square theta, one minus cos square theta. तो यही आपका फाइनल आंसर है। आप देख लीजिए कि तीन का ऑप्शन क्या दिया गया है, तो तीन का ऑप्शन आपका तीन ही है, sine square theta plus cos square theta by one minus cos square theta. बिल्कुल ये आपका क्या होगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे प्यारे बच्चों, इस तरह से आप इस सब, इस सब टाइप के क्वेश्चन को आराम से क्या कर पाइएगा, बना पाइएगा। अगला है कि यदि साइन ए बराबर तीन बट्टा चार तो कॉसेक ए का मान आपको बताना है। तो बिल्कुल सिंपल है। देखिए प्यारे बच्चों, साइन का जस्ट अपोजिट होता है कॉसेक, ये तो आपको पता ही है। अगर साइन थीटा बराबर दिया है तीन बट्टा चार, तो इसीलिए आपका जो C O S E C cosec theta है, देखिए साइन थीटा आप सभी जानते हैं कि पी बट्टा एच होता है। साइन थीटा क्या होता है, पी बट्टा एच, लेकिन कॉसेक थीटा क्या होता है, एच बट्टा पी होता है। इसी आधार पर हम बोल सकते हैं चार चला जाएगा ऊपर और तीन आ जाएगा नीचे, यानी कि चार के लिए राइट आंसर आपका ये होगा। कोई सॉल्यूशन करने की जरूरत नहीं, हल्का दिमाग लगाइएगा, काम बन जाएगा। बातें आपको समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है। साइन थीटा का जस्ट उल्टा होता है कॉसेक थीटा। साइन है तीन बट्टा चार तो कॉसेक होगा चार बट्टा तीन, तो चार बट्टा तीन आपका यह आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसका जस्ट उल्टा होता है, आप सभी जानते हैं पहले से ही। पाँच नंबर क्वेश्चन है कि सेक ए जो है वो पाँच बट्टा तीन है, तो टेन ए का मान आपको क्या करना है, बताना है। तो समझने का यहाँ पर जो है प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर हल्का सा छोटा सा सॉल्यूशन करना होगा आपको। देखिए, और टेन जो है पी बट्टा बी होता है और सेक जो है वो कॉस का है उल्टा होता है तो एच बट्टा क्या होगा, बी होगा। एच बट्टा क्या होगा, बी होगा। बिल्कुल ठीक है, समझने का यहाँ पर जो है कोशिश कीजिए। आपको दिया गया है sec A, S E C sec A बराबर दिया गया है पाँच बट्टा तीन, पाँच बट्टा क्या है, तीन है। सेक थीटा आपको पता है कॉस का उल्टा होता है, कॉस होता है बी बट्टा एच, तो ये हो जाएगा एच बट्टा बी, यानी कि एच का और बी का मान आपको मिल चुका है। और आपको क्या करना है भाई साहब, टेन ए का मान निकालना है। किसका मान निकालना है, टेन ए का मान निकालना। आप सभी जानते हैं टेन थीटा होता है पी बट्टा बी, पी बट्टा क्या होता है, बी होता है।
ठीक है, तो यहाँ पर अगर आंसर करने की बात करी जाए तो बिल्कुल हम बिना सॉल्यूशन किए आंसर कर सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन में बी का मान कितना है, तो सर बी का मान तीन है। आप सभी पहले से जानते हैं कि जो सेक थीटा है वो कॉस का उल्टा होगा तो एच बट्टा बी होगा, क्योंकि बी बट्टा एच कॉस होता है, तो एच बट्टा बी होगा तो बी का मान कितना, तीन। तो यहाँ पर भी तो आप बी का मान तीन लगा सकते हैं, बी का मान आप तीन रख सकते हैं। और ऊपर में देखिए एच का मान पाँच है, लेकिन हमें चाहिए पी का मान। तो अब आप देखिए कि नीचे यानी कि बट्टा के नीचे तीन किसमें है, तो केवल इसमें है। तो कई बार हम बिना सॉल्यूशन किए भी आंसर बता सकते हैं। अब चूंकि हमें पता चल चुका है कि b होगा तीन, तो नीचे में तीन ही होगा। अब तीन किसी में भी नहीं है, इसी में है, तो इस लॉजिक से ये आंसर आपका हो जाएगा। लेकिन ये लॉजिक हमेशा काम नहीं करेगा, आप ट्राई कीजिएगा सभी क्वेश्चन में, अगर बन जाए तो जल्दी बन जाएगा, नहीं बने तो आप क्या कीजिएगा, आपको h का मान मिल चुका है और b का मान मिल चुका है, तो आप p निकाल लीजिएगा। तो p बराबर जो सूत्र होता है रूट अंडर जो है h square minus b square होता है, तो h का स्क्वायर होगा पाँच का स्क्वायर और माइनस बी है तीन, तो इसका हो जाएगा तीन का स्क्वायर। तो यहाँ पर जो p होगा वो क्या होगा समझने की कोशिश कीजिएगा। पाँच का स्क्वायर पच्चीस माइनस तीन का स्क्वायर नौ, तो फिर क्या हो गया, तो पच्चीस में से नौ घटाएंगे सोलह, फिर क्या होगा p, सो ये हो जाएगा चार। देखो भाई साहब चार मान है कि नहीं, हमने चार बैठाया है कि नहीं, मतलब समझ में आ रहा है चीज़ें। तो आप इस तरीका से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। हल्का कभी कभी लॉजिक भी लगा लीजिएगा तो इस सॉल्यूशन से बच जाइएगा। लॉजिक लगाइएगा तो सॉल्यूशन से क्या हो जाएगा, बच जाएगा। ऑप्शन मेथड इसे ही कहते हैं, ऑप्शन को ट्राई करना। समझ में आ रहा है चीज़ें। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, हम बढ़ेंगे आगे और आपके देखेंगे जो है छः नंबर क्वेश्चन को। छः नंबर क्वेश्चन है कि कॉसेक थीटा बराबर पाँच बट्टा तीन, तो कॉट थीटा का मान बताइए। देखिए आप जानते हैं यहाँ पर C O S E C cosec theta बराबर दिया गया है पाँच बट्टा तीन। कॉसेक थीटा कितना दिया गया है, पाँच बट्टा तीन दिया गया है। और कॉसेक थीटा जो है उस वो, वो क्या होता है, देखिए कॉसेक है साइन का उल्टा, साइन होता है पी बट्टा एच, इसका मतलब ये एच बट्टा पी रहा होगा, एच बट्टा क्या रहा होगा पी। तो ये एच और पी का वैल्यू यहाँ से आपको मिल रहा है। आपको चाहिए किसका मान, तो कॉट थीटा का मान चाहिए। तो आप सभी आ, सभी प्यारे बच्चों जानते हैं कि कॉट थीटा बराबर सूत्र क्या होता है। तो पंडित बाबू पंडित तो हरी हरी बोल, तो पी बट्टे बी होता है टेन, तो ये हो जाएगा बी बट्टे पी, बी बट्टे पी हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि हमें नीचे में देखिए पी चाहिए और यहाँ पर पी आपको मिला हुआ है, यहाँ पर पी क्या है, मिला हुआ है। तो हम यहाँ पर पी का मान तो डायरेक्ट हम तीन डाल सकते हैं और खोजेंगे कि पी नीचे में किस किस में है। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ भी पी है तीन है और यहाँ भी तीन है, तो मतलब हम यहाँ पर फेल हो चुके हैं। लेकिन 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 हमें चाहिए, हमें देखिए हम तीन खोज लिए कि नीचे में तीन कौन, तीन नीचे में होगा तो फिक्स हो गया मुझे, क्योंकि P का मान मुझे मिल चुका है तो P का मान नीचे में मैंने रख दिया। लेकिन P इस बार दो ऑप्शन में दिख रहा है, P दो ऑप्शन में दिख रहा है, तो हम ऊपर ट्राई करेंगे। ऊपर हमें चाहिए B का मान, और हम इस ऑप्शन को काट सकते हैं क्योंकि ये हमारा आंसर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर h का मान दे दिया गया है, क्योंकि h देखिए पाँच है कि नहीं, h पाँच है कि नहीं। तो ये ऑप्शन क्यों नहीं आंसर होगा तो समझ में आ रहा कुछ आपको, क्योंकि ऊपर में ये h दे दिया है लेकिन हम हमें चाहिए b, तो यहाँ आपका सही आंसर जो है चार होगा, यानी कि चार आपका क्या होगा, सही आंसर होगा। ये आप लॉजिक लगा के ऐसे आंसर कर सकते हैं, लेकिन आप अगर इसे सॉल्व भी करना चाहते हैं तो चलो भाई मैं सॉल्व करके भी क्या कर देता हूँ, बता देता हूँ कि हाँ आखिर कैसे इसका ये ही आंसर होगा। तो चलिए देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा कि कैसे होगा। आप देखिए ये लॉजिक लगाइएगा ना, तो आप लॉजिक लगाने से मतलब क्या है कि आप टाइम बचा लीजिएगा, ठीक है। देखिए आपको h और p मिला हुआ है तो हम b निकालने की कोशिश करेंगे। B बराबर सूत्र होता है h square minus p square. h है आपका पाँच, तो h square minus p square, p है तीन तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा। आप सभी जानते हैं कि पाँच का स्क्वायर प्यारे बच्चों होगा पच्चीस और माइनस तीन का स्क्वायर नौ होगा। पच्चीस में से नौ घटाइएगा तो सोलह होगा, यानी कि आपको मान मिल गया चार। तो b का मान कितना मिला, b का मान चार मिल गया। तो यहाँ पर आप b का मान चार डाल दीजिएगा कि नहीं, तो देखिए यही आंसर आया कि नहीं आया। तो ये लॉजिक है और आप इसी तरह से पूरे चैप्टर आज पूरे क्लास में लॉजिक और सॉल्यूशन दोनों के हेल्प से क्या करने वाले हैं, क्वेश्चन को सीखने वाले हैं। नेक्स्ट हम बढ़ेंगे आपके सात नंबर महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। क्या पूछ रहा है, sec A plus tan A और वन माइनस साइन ए के आ, जो है बराबर है, कौन है इसका मान, इसका मान कितना होगा, ये आपको क्या करना है, बताना है। तो देखिए आपको क्या गिवन है, आपको given S E C sec A और प्लस टेन ए दिया गया है, टेन ए क्या है दिया गया है, हल्का सॉल्यूशन करना होगा इसमें, और वन माइनस साइन ए आपको दिया गया है, वन माइनस साइन ए दिया गया है। आप सभी जानते हैं कि सेक थीटा को, किसको, तो सेक थीटा को हम लिख सकते हैं, ये जो सेक है इसको लिख सकते हैं वन बट्टा कॉस थीटा, वन बट्टा क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा लिख सकते हैं, और बीच में प्लस है तो प्लस, एंड जो टेन थीटा है उसका फॉर्मूला हम आपको कई बार बताए हैं, साइन थीटा और बट्टा कॉस थीटा होता है, साइन थीटा बट्टा क्या होता है, कॉस थीटा। फिर कोष्ठ के अंदर जो वन माइनस साइन है उसको सेम टू सेम क्या कर लीजिए, लिख लीजिए, ठीक है। एंड फिर आपको आगे क्या करना है वो देखिए, इस दोनों को जोड़ लेना है, इस दोनों को क्या करना है आपको जोड़ना है। तो कॉस और कॉस का एलसीएम यहाँ पर आपका कॉस होगा, कॉस ए होगा, कॉस ए से भाग दीजिएगा तो वन, वन को वन से गुना कीजिएगा तो वन प्लस है तो प्लस, कॉस से कॉस कट जाएगा, यहाँ पर बच जाएगा आपका साइन, ठीक है। क्या होगा, आप एक से गुना करेंगे साइन को तो साइन ए ही होगा। अब आप क्या कीजिए वो समझने की कोशिश कीजिए, वन माइनस साइन ए है तो आप वन माइनस साइन ए लिख लीजिए, इसके बट्टे में आप एक लगा दीजिए। अब ऊपर देखिए वन प्लस साइन ए और वन माइनस साइन ए दिख रहा है कि नहीं, तो A plus B into A minus B आपको लग रहा है कि नहीं, तो ए स्क्वायर यानी कि एक का स्क्वायर, एक का स्क्वायर एक ही होगा।
और माइनस बी स्क्वायर, बी है साइन, तो यहाँ पर हमें करना होगा साइन का स्क्वायर, तो साइन स्क्वायर ए हो गया। नीचे में क्या भाई साहब कॉस है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, लिखेंगे कॉस ए। अब बढ़िए आगे, आगे बढ़िए और समझिए कि क्या होगा। यहाँ पर ऊपर में one minus sine square A आपको दिख रहा है, यहाँ पर वन माइनस साइन स्क्वायर ये वाला वन माइनस साइन स्क्वायर ए। अब आप दिमाग में सोच लीजिए कि वन माइनस साइन का सूत्र क्या होता है, क्योंकि सारा तंत्र सूत्र से ही चलेगा। तो वन माइनस साइन जो होता है सर कॉस स्क्वायर थीटा होता है, कॉस स्क्वायर ये ए होगा, बट्टे में नीचे में आप कॉस लगा सकते हैं, कॉस ए क्या कर सकते हैं आप नीचे में लगा सकते हैं, और आप सीधा सीधा ये बोल सकते हैं कि कॉस स्क्वायर ए को तो हम लिख सकते हैं कॉस ए आर गुने कॉस ए, एंड नीचे में है कॉस ए, कॉस ए है तो एक कॉस ए से एक कॉस ए कट जाएगा, बचा क्या, तो बचा कॉस ए, और यही आपका फाइनल क्या होगा, आंसर होगा। तो कॉस ए यहाँ पर आपका दो नंबर बिल्कुल जो है फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बस इस तरह से कई क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको कुछ सेकंड टाइम लेगा भी। हम बढ़ते हैं आपके आठ नंबर क्वेश्चन के ओर। आठ नंबर क्वेश्चन क्या है, पहले उस क्वेश्चन को देखिए। One plus tan square A by one plus cot square A निम्नलिखित में किसके बराबर है। सिंपल है, देखिएगा कैसे हम सॉल्यूशन करते हैं। यहाँ पर जो आपको आ, दिया गया है one plus tan square theta, आप सभी जानते हैं कि one plus tan square theta होता है सेक स्क्वायर थीटा। क्या होता है, S E C sec square theta. And नीचे में जो वन प्लस कॉट स्क्वायर है वो होता है cosec square theta, C O S E C cosec square theta होता है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं भाई, फार्मूला है तो फार्मूला ही हमने क्या किया है, लिखा है। इसके बाद देखिए ऊपर में वन बाई ये one sorry cos square theta cos sec square ये है, ऊपर में जो सेक स्क्वायर ए है इसको हम वन बट्टे क्या कॉस स्क्वायर ए लिख सकते हैं, बोलेंगे यस आराम से लिख सकते हैं। फिर नीचे जो आपका कॉसेक स्क्वायर थीटा है वो वन बट्टा साइन स्क्वायर थीटा होगा, वन बट्टा क्या होगा, साइन स्क्वायर ए होगा, क्योंकि कॉस कॉसेक थीटा बराबर होता है वन बट्टा साइन थीटा, कॉसेक थीटा बराबर क्या होता है, वन बट्टा साइन थीटा होता है। फिर आप आगे आइए तो ऊपर वाला जो वन बट्टा कॉस स्क्वायर ए दिख रहा है उसको सेम टू सेम लिख लीजिए, बीच वाला जो बट्टा है इसको गुना के रूप में चेंज कर देंगे। फिर आप जैसे ही गुना के रूप में चेंज करेंगे तो साइन स्क्वायर ए ऊपर जाएगा और वन आएगा नीचे। इससे होगा क्या, वन से साइन स्क्वायर ए को गुना कीजिएगा तो यहाँ पर आपका साइन स्क्वायर ए होगा एंड नीचे में क्या होगा, कॉस स्क्वायर ए, नीचे में क्या होगा, कॉस स्क्वायर ए होगा। अब क्या करें सर, तो यहाँ पर ये फार्मूला आप लोग पढ़ाई किए हैं sine square theta plus cos square theta का, या ये नहीं पढ़ाई किए तो ये तो जरूर पढ़ाई किए हैं कि साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा बराबर होता है टेन थीटा। क्या होता है, टेन थीटा होता है, तो यहाँ पर हम टेन स्क्वायर ए बोल सकते हैं और यही आपका आंसर होगा टेन स्क्वायर ए। यहाँ पर आपने समझा कि नहीं समझा सो बताओ। ये एक लाइन का सोल्यूशन आप इस तरह से कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपके नौ नंबर क्वेश्चन का। नौ नंबर क्वेश्चन आठ का जस्ट उल्टा है।
नौ जो है आठ का जस्ट उल्टा है। कैसे उल्टा देखिए, यहाँ पर है one plus cot square A ऊपर और one plus tan square A नीचे, लेकिन इसका जस्ट उल्टा यहाँ पर है, one plus tan square A ऊपर है और one plus cot square A नीचे है। ठीक है, तो आ, यहाँ पर आ, इसका जो है आपके जो नौ नंबर प्रश्न है वो जस्ट टेन का जो है इन्वर्स हो जाएगा। टेन का क्या हो जाएगा, इन्वर्स। तो टेन का जो इन्वर्स है प्यारे बच्चों आ, वो आपको पता होना चाहिए कॉट होगा। टेन का इन्वर्स क्या होगा, कॉट होगा। तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सी ऑप्शन से होगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। जब टेन को पलटते हैं, उल्टा करते हैं तो क्या बनता है, टेन का उल्टा क्या होता है, कॉट होता है, तो कॉट होगा इसका आंसर, क्योंकि इसका जस्ट उल्टा जो है आठ में दिया गया था। उतना सॉल्यूशन करने से आप बच जाइएगा, मैं ये बता रहा हूँ आपको। ठीक है, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। और अगर सेम टू सेम सॉल्यूशन कीजिएगा भी तो भी आपको वही आंसर मिलेगा, जैसे इसमें सेम हम सॉल्यूशन किए हैं उसी तरह से सॉल्यूशन अगर आप नौ नंबर का कीजिएगा तो ये आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग प्यारे बच्चों दस नंबर क्वेश्चन का। दस नंबर क्वेश्चन के द्वारा क्या पूछा जा रहा है, जरा आप लोग ध्यान लगाइएगा। क्वेश्चन क्या है, ये one minus cos square theta है। आप सभी को पता होना चाहिए कि one minus cos square theta होता है साइन स्क्वायर थीटा। क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा होता है। एंड फिर यहाँ पर बीच में इंटू का साइन लेंगे और one plus cot square theta है, तो one plus cot square theta जो है वो होता है C O S E C cosec square theta. यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर आप साइन स्क्वायर थीटा गुने कॉसेक स्क्वायर थीटा कीजिएगा तो वन होगा, क्योंकि साइन का ही उल्टा है कॉसेक, यानी कि व्युत्क्रम है कॉसेक। तो किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात को उसके व्युत्क्रम से गुना कीजिएगा तो मैंने बताया था कि एक मान आएगा। तो साइन स्क्वायर थीटा और इंटू कॉसेक स्क्वायर थीटा जो है वन होगा, तो दस का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे आपके सामने यहाँ पर ग्यारह नंबर क्वेश्चन आ चुका है। ये ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सेक ए के बराबर है। तो प्यारे बच्चों सेक थीटा बराबर वन बट्टा कॉस थीटा आप पढ़ाई किए हैं, डायरेक्ट ये फार्मूला है, इसमें कोई एक भी स्टेप आपको भरने की जरूरत जो है नहीं है। तो ये तो डायरेक्ट फार्मूला है, आपको फार्मूला पढ़ाया भी गया है सेम टू सेम। यहाँ पर भाई कुछ नहीं है, क्या है ये sine square theta into cosec theta. देखो भाई साइन स्क्वायर थीटा दिख रहा है आपको, साइन स्क्वायर थीटा को आप बताइए प्यारे बच्चों कि हम यहाँ पर साइन थीटा और गुने साइन थीटा लिख सकते हैं कि नहीं। बोलेंगे ये सर लिख सकते हैं, क्योंकि स्क्वायर है तो दो बार इसको लिखा जा सकता है। फिर गुने में है कॉसेक थीटा, तो कॉसेक थीटा को वन बट्टा साइन थीटा हम लिख सकते हैं कि नहीं, तो बोलेंगे यस ये भी लिख सकते हैं। इससे फायदा क्या होगा, एक साइन से एक साइन कट जाएगा, केवल बच जाएगा साइन थीटा। क्या बचेगा सर यहाँ पर, तो साइन थीटा आंसर होगा। इतना शॉर्ट मेथड आपको कहीं भी बताया नहीं जाएगा एंड इस लॉजिक के साथ कहीं भी नहीं बताया जाएगा। एकदम लॉजिक सीख रहे हैं, वो भी जल्दी जल्दी सीख रहे हैं, तो आपका यहाँ पर आंसर जो है हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्यारे बच्चों हम भरेंगे आपके अगले नंबर क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है। बोला गया कि टेन ए को साइन ए के पदों में कैसे लिखा जाएगा। तो किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात को किसी दूसरे त्रिकोणमितीय अनुपात में बदलने के लिए हेर फेर करना होता है, थीटा वगैरह का क्या करना होता है, चेंजिंग वगैरह करना होता है। देखिए यहाँ पर टेन को बदलना है साइन में, सिंपल है। कैसे सिंपल है देखिएगा, आप सभी जानते हैं कि टेन थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। क्या होता है, साइन थीटा और बट्टा कॉस थीटा होता है। तो साइन थीटा, एक मिनट ऊपर तो साइन लिख दिए, नीचे में साइन लिखने की जरूरत जो है नहीं है। साइन बट्टा कॉस होगा, साइन बट्टा क्या होगा, कॉस ए होगा। अब आप देखिए आगे हम क्या कर रहे हैं, आप साइन को साइन रहने दीजिए same to same, sine A को sine A same to same रहने दीजिए, लेकिन ये जो कॉस ए है, कॉस थीटा बराबर प्यारे बच्चों एक फार्मूला आप लोग पढ़ाई किए थे, root under one minus sine square theta, sine square theta. अब देखिए यहाँ पर टेन और इस वाले पद में सबके सब साइन ही दिखाई दे रहे हैं, तो टेन जो है वो साइन ए में बदल गया, यानी कि देख लीजिए ये वाला ऑप्शन अगर देखा जाए तो तीन ऑप्शन होगा तेरह के लिए। अच्छा वन बिल्कुल नहीं, नहीं तीन नहीं है, यहाँ पर स्क्वायर है लेकिन इसमें स्क्वायर नहीं है, इसमें स्क्वायर नहीं, यहाँ पर स्क्वायर है, तो ये नहीं होगा। कौन होगा, दो होगा हमारे अनुसार से। कौन होगा, दो होगा। दो देख लीजिए, बिल्कुल दो आपका परफेक्ट आंसर है, कोई इसमें आ, लोचा नहीं है, ठीक है। अब बढ़ो भाई, आगे बढ़ो, अगले क्वेश्चन को देखिएगा। इस तरह से फास्टली हम अधिक से अधिक क्वेश्चन कम से कम टाइम में क्या कर लेंगे भाई प्यारे बच्चों, कवर करेंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं आपके चौदह नंबर क्वेश्चन। चौदह नंबर क्वेश्चन तो बिल्कुल सिंपल ही है। क्या है, साइन ए को कॉसेक ए में बदलना है। प्यारे बच्चों सिंपल है, साइन थीटा बराबर फार्मूला होता है वन बट्टा cosec theta, C O S E C theta, one बट्टा क्या होता है, कॉसेक थीटा। तो वन बट्टा कॉसेक थीटा आपका फाइनल आंसर ही है। साइन को कॉसेक में बदलना है तो बदल तो गया, वन बट्टा कॉसेक, यहाँ पर तीन आंसर, चौदह के लिए आपका तीन आंसर बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग आपके चौदह के बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन को। यहाँ पर साइन ए को कॉट ए के पदों में कैसे लिखे ये बोला जा रहा है। हमने आपको पिछले क्लासों में बोला था एक आठ दशमलव चार का जो आपका पहला क्वेश्चन था मतलब वो बता दिए थे, और आठ दशमलव चार का दूसरा नहीं बताए थे, क्योंकि यही वाला सब क्वेश्चन था उसमें साइन को यानी कि सभी त्रिकोणमितीय अनुपात को सेक में बदला था। तो ऐसे ही बदलेंगे आप, वहाँ भी अगर आपको दिक्कत हो तो आप ऐसे ही क्या कीजिएगा, बदलिएगा, उसमें कोई और भी और मतलब दूसरा लोचा लगाने की जरूरत है ही नहीं। तो देखिए यहाँ पर हम कैसे बनाएंगे पंद्रह के लिए समझने की कोशिश कीजिएगा। साइन को कॉट में कैसे बदलेंगे भाई, तो साइन को कॉट में बदलना आसान है। देखिए आपके पास साइन ए है, आप सभी जानते हैं साइन थीटा बराबर होता है वन बट्टा cosec theta, C O S E C cosec theta, and ऊपर आप वन ही रहने दीजिए। नीचे में जो कॉसेक थीटा है, आप कॉसेक थीटा बराबर सूत्र याद किए हुए हैं root under one plus cot square theta, one plus कॉट स्क्वायर थीटा हो तो गया, साइन बदल गया कॉट में। यहाँ पर इस वाले पद में देखिए सबके सब कॉट दिखाई दे रहे हैं, तो यही आपका फाइनल आंसर होगा। इसमें और कुछ नया करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो पंद्रह का यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है दो हो जाएगा, दिख रहा होगा आप लोगों को। कितना सिंपल है ना, आप एक बार रिविजन कर ले, एक बार प्रैक्टिस कर ले, एकदम गर्दा हो जाएगा, कभी कोई दिक्कत आएगा ही नहीं। नेक्स्ट प्यारे बच्चों हम लोग देखेंगे सोलह नंबर क्वेश्चन। ये क्या है, बोला कि साइन ए बराबर एक्स, तो आपको कॉस ए का मान बताना। सिंपल, देखिए आप सभी कॉस थीटा बराबर सूत्र पढ़े हैं root under one minus sine square theta, root under one minus sine square theta पढ़े हैं कि नहीं, दिल पर हाथ दे करके बताइए। सर पढ़े तो हैं, बिल्कुल ठीक आप बता रहे हैं। देखो अब काम बन गया, काम बन गया आपका। ये वन आपको दिख रहा है, वन लिख लीजिए, माइनस दिख रहा माइनस लिख लीजिए, और साइन थीटा का वैल्यू है एक्स, साइन थीटा का वैल्यू प्यारे बच्चों क्वेश्चन में दे रखा है एक्स, साइन थीटा का वैल्यू कितना दे रखा है, एक्स दे रखा है, तो इसीलिए साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू एक्स एक्स स्क्वायर होगा। बिल्कुल, तो यहाँ पर साइन स्क्वायर की जगह पर हम एक्स एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। बताओ ये आपका आंसर हो गया, इसमें कुछ करने की ज़रूरी नहीं है, लोचा है ही नहीं, तो आपका दो ऑप्शन बिल्कुल ठीक होगा। देखिए लॉजिक क्या है और इस लॉजिक से आप बनाइएगा, कई बड़े बड़े क्वेश्चन भी आप आराम से बना लीजिएगा, बस शुरू से अंत तक बने रहिए, एक एक क्वेश्चन आप बहुत ही अच्छा तरीका से सीखने वाले हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन का करो आप लोग पिटाई। साइन को बदलना है सेक में, साइन को किसमें बदलना है भाई, सेक में बदलना है। देखो हम बताते हैं आपको एक चीज, आप सभी जानते हैं एक सूत्र, क्या जानते हैं, टेन थीटा बराबर साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। साइन थीटा बट्टा क्या जानते हैं आप लोग, कॉस थीटा। ये फार्मूला आप पढ़े हैं कि नहीं सर, बिल्कुल पढ़े। आप एक काम कीजिए, इसके बट्टा में एक लगा दीजिए, और अब क्या होगा सर, साइन थीटा को एक से गुना कीजिएगा, साइन थीटा को एक से गुना कीजिएगा तो साइन थीटा बराबर सूत्र मिलेगा आपको tan theta into cosec theta, क्योंकि कोना कोनी गुना करेंगे तो कोना कोनी गुना करेंगे तो tan theta into cosec theta मिलेगा कि नहीं, तो बोलेंगे sir tan theta into sir cos theta है, तो कॉस थीटा ही लिखो। अब यहाँ पर आपको साइन को सेक में बदलना है, तो साइन थीटा बराबर हमें सूत्र मिल गया tan theta into cos theta, tan theta into क्या मिल गया, कॉस थीटा। अब यही हमारा हथियार बनेगा और इसी से हम आगे आराम से क्या कर पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे। तो देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो टेन थीटा आपको दिखाई दे रहा है, टेन थीटा को प्यारे बच्चों आप क्या कीजिए कि आ, बिल्कुल जो है एक सूत्र जानते हैं आप लोग, टेन थीटा बराबर root under sec square theta minus one, S E C square theta minus one जानते हैं कि नहीं। तो टेन थीटा की जगह पर रूट अंडर Sec square theta minus one लिख दिए, और यहाँ पर इंटू में क्या है, कॉस है, तो कॉस थीटा को आप सभी जानते हैं वन बट्टा सेक लिखा जा सकता है, वन बट्टा सेक थीटा लिखा जा सकता है। अब आप कुछ मत कीजिए, root under sec square theta minus one को एक से गुना कीजिएगा तो यहाँ पर वही होगा, क्या होगा, S E C sec square theta minus one, और बट्टे में जो भी है सेक थीटा वो सेक ही रहेगा, S E C sec theta रहेगा। यही आपका फाइनल आंसर है और कुछ है नहीं। देखिए यहाँ पर root under sec square theta minus one बट्टे सेक, तो देखिए यहाँ पर साइन जो है वो सेक में बदला कि नहीं बदला और कैसे बदला, पूरा प्रोसेस देखिए। हाँ एक बात लेकिन तय है कि अगर आप फार्मूला नहीं याद किए होंगे, फार्मूला अगर रिवीजन नहीं किए होंगे तो आपके दिमाग के ऊपर से जा रहा होगा बात, तो इसीलिए फार्मूला तो भाई अति आवश्यक है। तो यहाँ पर आप आंसर बोल सकते हैं तीन, आंसर क्या बोल सकते हैं तीन। नेक्स्ट हम बात करेंगे अठारह नंबर क्वेश्चन का। अठारह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है समझने की कोशिश कीजिएगा। ये बोल रहा है सीधा सीधा बात, क्या बोल रहा है कि भाई अगर कॉस थीटा बराबर एक्स हो तो कॉसेक थीटा का मान कितना होगा। कॉस थीटा अगर एक्स है तो कॉसेक थीटा का मान कितना होगा, ये पूछ रहा है। देखो भाई मैं बता रहा हूँ आपको कुछ महत्वपूर्ण बात यहाँ पर अठारह नंबर क्वेश्चन के लिए महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ। बस एक बात आप याद रखिएगा कि कॉसेक थीटा का, सॉरी कॉस थीटा का मान आपको दिया गया है, कॉस थीटा का मान आपको दिया गया है, ये आप याद रखिएगा, और आपको कॉसेक थीटा का मान निकालना है। देखिए C O S E C cosec theta बराबर आप वन बट्टा साइन थीटा लिख सकते हैं कि नहीं, तो बोलेंगे सर वन बट्टा साइन थीटा तो हम आराम से लिख सकते हैं क्योंकि ये सूत्र है, कॉसेक थीटा बराबर वन बट्टा साइन थीटा। और अब आप आगे मेरा बात मानिए एक और, तो आप यह बोल दीजिए कि सर ऊपर में वन जो है वन ही रहेगा और साइन थीटा बराबर सर सूत्र होता है root under one minus cos square theta, cos square theta, बस ये भी तो सही है। साइन थीटा बराबर सूत्र होता है root under one minus cos square theta, बिल्कुल ठीक है। अब ऊपर में वन रहने दीजिए एंड नीचे में रूट के अंदर क्या है, वन है तो वन लिख लीजिए, माइनस है तो माइनस लिख लीजिए। और कॉस स्क्वायर थीटा, भाई कॉस थीटा का मान अगर दिया हुआ है एक्स तो कॉस स्क्वायर थीटा का मान होगा एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा की जगह पर हम एक्स स्क्वायर लिख देंगे and this is your final answer. एक लाइन में आंसर आएगा एंड झटपट में आंसर आएगा, कोई यहाँ पर मशक्कत करने की जरूरत नहीं है। And this is your final answer हो गया, तो जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं। बस आगे बढ़िए, अगले क्वेश्चन का हम करेंगे बहुत ही अच्छा तरीका से स्वागत, सुस्वागत कर दो भाई, दिक्कत क्या है।
देखिए root under one minus sine square theta by one minus cos square theta है। अब आप कीजिए क्या, देखिए मेरा बात मानिए आप, जो one minus sine square theta है इसका सूत्र आपको आता है, इसका सूत्र होता है cos square theta, cos square theta होता है। और नीचे में जो one minus cos square theta है इसका सूत्र होता है साइन स्क्वायर थीटा। क्या होता है? Sine square theta. एंड आप अब बताइए कि cos square theta by sine square theta क्या होगा, तो होगा सर कॉट स्क्वायर थीटा। क्या होगा? कॉट स्क्वायर थीटा होगा। एंड यहाँ पर स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो सीधा सीधा मान आपको मिल जाएगा कॉट थीटा। क्या मिलेगा? कॉट थीटा, जो कि फाइनल आंसर होगा। तो कॉट किसी ऑप्शन में है? हाँ है, यहाँ पे तो ऑप्शन नंबर तीन में है, तो ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल बिल्कुल right, hundred percent right answer मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट प्यारे बच्चों हम बढ़ेंगे आपके जो है बीस नंबर क्वेश्चन की ओर। बीस नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है समझिएगा। पूछ रहा है कि साइन पी बराबर कॉस पी तथा पी और क्यू न्यून कोण है, तो बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सही होगा। अच्छा, साइन पी बराबर साइन पी है। देखो भाई, साइन साइन कब बराबर हो सकता है, साइन साइन कब बराबर हो सकता है, जब थीटा का मान बराबर हो। जैसे कि साइन तीस डिग्री एंड साइन तीस डिग्री ही बराबर हो सकता है, साइन नब्बे डिग्री और साइन नब्बे डिग्री ही क्या हो सकता है, बराबर हो सकता है। यानी कि थीटा का मान बराबर होगा तभी ना साइन साइन के बराबर होगा। साइन का कोई भी ऐसा दो वैल्यू है जो बराबर होगा नहीं, तो जब थीटा का मान बराबर होगा तभी जाके बराबर होगा। तो साइन पी बराबर साइन पी कब होगा, जब पी बराबर क्यू हो। जैसे कि हम बोल सकते हैं कि साइन तीस डिग्री बराबर होगा साइन तीस डिग्री के। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि साइन तीस डिग्री साइन पैंतालीस के बराबर हो जाए। तो अगर ये पी था, ये आपका क्यू था, तो ये बराबर कब संभव है, जब P और Q बराबर हो। P और Q क्या हो, बराबर हो। यानी कि अगर P तीस डिग्री है तो ये Q भी तीस डिग्री होना चाहिए, तब जाकर के ना आप प्यारे बच्चों जानते हैं कि दोनों क्या हो पाएगा, बराबर हो पाएगा। जैसे कि साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बट्टा दो एंड कॉस, बिल्कुल अच्छा साइन जीरो व, हाँ बिल्कुल ठीक है, एंड इसका होगा एक बट्टा दो, तब ना जाके बराबर होगा। तो ए ऑप्शन सही होगा, इसमें कोई शक नहीं आपको होना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग अगले इक्कीस नंबर क्वेश्चन का, जो कि बिल्कुल लल्लन टॉप क्वेश्चन है। क्या पूछ रहा है ये देखो, यहाँ पर बोला गया सेक स्क्वायर है। क्या बोला गया है, सेक स्क्वायर। तो इसको लिख लेते हैं S E C sec square A, और ये है वन प्लस साइन ए और वन माइनस साइन ए। तो ये ए प्लस बी into A minus B हो रहा है कि नहीं? बोलेंगे यस सर ये तो हो रहा है। तो अगर a plus B into A minus B ये है तो हम A square minus B square बोल सकते हैं कि नहीं? तो बोलेंगे सर हम बोल सकते हैं। तो ए स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर यानी कि साइन का स्क्वायर, साइन स्क्वायर ए बोल सकते हैं, ठीक है। एंड आप बताइए कि आगे क्या हम करने वाले हैं। तो आगे सीधा सीधा ये S E C sec square A आपको दिख रहा है और one minus sine square theta क्या होता है? तो कॉस स्क्वायर थीटा होता है। क्या होता है? सी ओ एस स्क्वायर थीटा होता है। और आप याद रखेंगे कि सेक स्क्वायर ए और cos square A, sec square यानी कि sec theta into cosec theta, sorry cos theta, cos का उल्टा सेक होता है। और हम बताए हैं कि किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात को उसके व्युत्क्रम से गुना करते हैं तो एक मिलता है, उसके व्युत्क्रम से गुना करते हैं तो क्या मिलता है? एक मिलता है। सो डैट यहाँ पर आपका जो फाइनल आंसर है वो वन होगा, यानी कि के का वैल्यू वन होगा, यानी कि डी ऑप्शन सही होगा। कितना सही है, ठीक है। आगे बढ़ो भाई, नेक्स्ट बाईस नंबर क्वेश्चन, एकदम सिंपल एकदम आसान। देखिए क्या पूछ रहा है, sine theta into cot theta का व्युत्क्रम क्या है। सबसे पहले हम sine theta into cot theta का मान निकालते हैं, क्या होगा, फिर उसका व्युत्क्रम कर देंगे। देखिए साइन थीटा होता है प्यारे बच्चों पी बट्टा एच, बिल्कुल ठीक, एंड कॉट थीटा होता है अपन पी बाय बी, यानी कि बी बाई ये पी होता है, कॉट बी बाई पी होता है, भाई याद है आपको। तो यहाँ पर पी से पी कट जाएगा कोना कोनी, बचा क्या, तो बी बाई एच बचा, ऊपर में बी बचा, नीचे में एच बचा। अब ये है sine theta into cot theta का वैल्यू। अब इसका करना है व्युत्क्रम, किसी का भी व्युत्क्रम अगर करने के लिए बोले तो नीचे वाला को ऊपर कर दीजिए और ऊपर वाला को नीचे कर दीजिए, यही हो गया व्युत्क्रम। अब आप बताइए कि एच बट्टा बी तो किसी ऑप्शन में है नहीं, लेकिन आपको याद होगा, आपको पता होगा कि एच बट्टा बी जो है सेक थीटा होता है, S E C sec theta का मान होता है एच बट्टा बी, तो सेक थीटा आंसर होगा option number C. Well done, बिल्कुल समझ में आ रहा चीजें। ऐसे बनाएंगे आप लॉजिक के साथ, कोई यहाँ पर लम, लंपट और लफड़ा नहीं करना है। तेईस number question, sec square theta minus tan square theta कितने के बराबर हैं, कितने आदमी थे भाई, यहाँ पर तो एक ही आदमी होंगे, क्योंकि डायरेक्ट फार्मूला याद है आपको प्यारे बच्चों, sec square theta minus tan square theta one, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है sine square theta plus cos square theta. जब हमने बताया था कि अगर थीटा बराबर हो, थीटा एक जैसा हो, तो साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा क्या होगा, तो वन होगा, ठीक है। Sine square theta cos square theta one होगा।
आ, क्योंकि दोनों जगह पर 22 22 डिग्री ही है। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों की sine square theta plus cos square theta भी यहाँ भी वही पूछ रहा है, तो यहाँ भी वन ही होगा। थीटा का मान यहाँ भी पंद्रह, यहाँ भी पंद्रह, तो sine square theta plus cos square theta one ही होगा, डायरेक्ट फार्मूला है ये। Sine square theta plus cos square theta यहाँ भी वन ही होगा, क्योंकि यहाँ भी पैंतालीस, यहाँ भी पैंतालीस, ठीक है। यहाँ पर और कोई करने की आ, मतलब हमारा कुछ मकसद ही नहीं यहाँ पर कुछ और, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्यारे बच्चों आपके सत्ताईस number question, one minus cos square theta, तो ये तो बिल्कुल सिंपल है, one minus cos square theta होता है साइन स्क्वायर थीटा, सत्ताईस के लिए चार होगा, ये तो डायरेक्ट फार्मूला है, सब तो इसमें सोचना नहीं, one minus sine one minus cos square theta sine square theta होगा। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों sec square theta minus one, तो sec square theta minus one होगा टेन स्क्वायर थीटा, क्या होगा, टेन स्क्वायर थीटा होगा। नेक्स्ट है आपके प्यारे बच्चों की अगर कॉस एक्स का वैल्यू इतना है तो सेक का मान बताइए, कॉस का मान दे दिया गया तो सेक का मान क्या करना बताना। देखो भाई आपको क्या दिया गया है, आपको निकालना कॉस थीटा का मान, किसका मान निकालना, सॉरी सेक थीटा का मान, S E C sec theta का मान निकालना है। आप बताइए सेक थीटा बराबर वन बट्टा कॉस थीटा आप लिख सकते हैं कि नहीं, वो यस सर लिख सकते तो हैं, क्योंकि आप ही ने फॉर्मूला पढ़ाया है सेक थीटा बराबर वन बट्टा कॉस थीटा, तब तो आपको आंसर मिल गया। वन ऊपर में है और नीचे में कॉस थीटा है, और देख लो पूरी आंखों से कि कॉस थीटा का मान एक्स दिया है, तो इस कॉस थीटा का मान एक्स लिख सकते हैं। This is your final answer, आपका आंसर चार सही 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 हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ो, नेक्स्ट है तीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि यदि एक्स कॉस थीटा बराबर वन और टेन थीटा बराबर वाई है, ठीक है, तो आपको x square plus y square का मान क्या होगा। देखो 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 समझो, आपको जो दिया गया है पहले उस पर हम क्या करेंगे, बात करेंगे, ठीक है। क्या गिवन है, तो पहला चीज़ तो ये गिवन है, क्या है आपको दिया है एक्स कॉस थीटा बराबर वन। आप बताइए अगर कॉस थीटा को आप बाएं रखते हैं तो दाहिने में क्या होगा, वन बट्टा एक्स होगा कि नहीं, वन बट्टा एक्स होगा कि नहीं। अब कॉस थीटा बराबर वन बट्टा एक्स है, कॉस थीटा बराबर वन बट्टा एक्स है, तो कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक होता है, S E C sec theta बराबर हम एक्स लिख सकते हैं, क्योंकि एक्स ऊपर जाएगा और वन नीचे आएगा तो एक्स ही लिखा जाएगा, क्योंकि कॉस का उल्टा यानी कि व्युत्क्रम कौन होता है, सेक होता है, इसीलिए हम ऐसा लिख सकते हैं। तो आपको सेक थीटा बराबर एक्स, एक्स मिल गया, एवं एवं क्वेश्चन में आपको टेन थीटा बराबर वाई दिया गया है, क्या दिया गया है, टेन थीटा बराबर आपको वाई दिया गया है, और आपको बताना है कि एक्स स्क्वायर बराबर वाई स्क्वायर का मान क्या होगा। तो देखिए आप प्यारे बच्चों x x square minus y square का मान निकालना चाहते हैं, किसका? X x square minus y square का मान निकालना चाहते हैं, तो आराम से निकाल लीजिए ना, कोई धरफराने की बात ही नहीं है। एक्स क्या है? तो एक्स है सर सेक थीटा, एक्स है सेक थीटा, तो हम एक्स के जगह पर एस ई सी सेक लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर स्क्वायर है तो यहाँ पर स्क्वायर लगा देंगे, सेक स्क्वायर थीटा हो गया, बीच में माइनस है तो माइनस लिख देंगे। अब वाई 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 क्या है? तो सर वाई है टेन थीटा, तो यहाँ पर होगा वाई स्क्वायर, यानी कि टेन थीटा का स्क्वायर होगा, यानी कि टेन स्क्वायर थीटा होगा। अब तो काम बन गया, मामला तो हमारा सुधर चुका है। क्या मामला हमारा सुधर चुका है देखने का यहाँ पर प्रयास कीजिएगा। बात यह है कि एक फार्मूला होता है sec square theta minus tan square theta बराबर वन वन वन, ये आपका फाइनल आंसर होगा। चार ऑप्शन आप याद रखेंगे, इसमें कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत वाली बातें नहीं है। ये तीस क्वेश्चन अगर आप बना लेते हैं काफ़ी आपके लिए क्या होगा, हेल्पफुल होगा आपके एग्जाम में। और जितने प्यारे बच्चे अगर अभी तक L G R study app download नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि इस ऐप में मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सभी विषय का V V I objective question का PDF, V V I subjective question का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test बिल्कुल फ्री में आपको इस ऐप में मिल जाएगा। तो जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड जो है कर सकते हैं। थैंक यू सो मच आप सभी को सेशन में लास्ट तक बने रहने के लिए। मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Good bye, take care.